तो आये फ्रेंड्स आज मैं आपके सामने लेके आहा हूँ एक एर गन क्लिनिंग किट यह बहुत ही अच्छी चीज है फ्रेंड्स जिन भाईयों के पास 0.177 करीवर की या 4.5 mm की एर गन है या यह राइफल है जुनसी उनके लिए बहुत ही अच्छी वीडियो होने वाली है जैसे आपने देखा होगा कि अपने को कैसे मैंटेंन करना है जयसे अच्छे से बैरल को ठीक से मैंटेंग कर सकते हैं तो यह एक एर गन क्लिनिंग किट है है। आज मैं आपके सौमनी लेके आया हूं तो यह कुछ ऐसे है यह मैंने आमाजोन से ओडर की थी गन शॉप से क्यों ना आपके लिए एक वीडियो बना दी जाए इसकी लिए उपर यह कुछ ऐसे है एंग क्लिनिंग के तो ज्यादा टाइम ना वेस्ट करके मैं आपको खोल के दिखाता हूं तो देखिए फ्रेंड्स यह कुछ इसकी राउड है जो 4.5 mm की है और यह बहुत ही अच्छा व आप इसको लंबा कर सकते हैं यह कुछ ऐसे जोड़ के आप इसको कि यह देखिए कितनी परफेक्ट लिए ज्वाइंट हो गई है पता भी नहीं लगदा बिल्कुल और यह आपकी राइफल में आप इसको क्योंकि बैरल लंबी होती है तो आल्मोस्ट इंडियन एर राइफ और इसमें 4.5 mm की जोंसी होती है उन सब में यह बहुत ही अच्छी तरह वर्क करेगी तो दोस्तों यह आगे इसका एक और दिया हुए जो कि आपने इसमें दो क्लीनिंग आती है टिप्स की आगे की वह मैं दिखाता हूं आपको यह देखिए फ्रेंड्स और कुछ नहीं है इसमें यह दो ही आक्ति है इसके साथ क कि अंब अगरुका है तो यह कुछ है कुछ इसमें जो है यह ब्राश टाइप की है कुछ जैसे पीतल के हैं या कुछ यह बहुत ही कि तार कोई ऐसी मेटीरियल की बनी हुए है जैसे पिछली का तार पता उस टाइब की पर यह बहुत ही वह है यह यह खराब हो जींगी यह आपके इसमें देखिए जैसे कि यह इसके अंदर यूँँ अटाइच हो गई है जा दिखतों आपको कि यह देखिए यह बहुत ही खुबशूरती के साथ इसमें अटाइच हो गई है और फिर इससे आप अपने गन को क्लीन कर सकते हैं इसको अगया कि यह जएक खुछ रहती है आइड़ तीकि आपकुष्टी यह बहुत ही तिक उती है हाथ में चुपती होता है यह जो प्लास्तिक के ब्रॉशल में इसके उपर जो बहुत है अट प्लास्टिक से बनी नीए है उपर से जीच अब बर शें है कि इसको भी मैं आ पूरी राड तैयार हो जाती है आपकी souszet आप बहुत ही अच्छे से अपनी गन की क्रेसे चारी से बस्थेश्यक्र में अब यह उसकि बाद में स्मूध करने के लिए और बहुत ही प्रडुक्ट्ट है दोस्तो्व एमस century- pertama है पर 4.5 mm जैसे एर गन के लिए बहुत रेयर ही मिलता है तो फ्रेंड्स यह था कुछ एर गन क्लिनिंग किट बहुत ही अच्छी किट है यह मैं बहुत ही सैटिसफाइड हूं इससे कई वर जैसे हम लोग साउंड को रख चालते हैं अपी एर गन में जैसे आर्मर हरीकेन होगी या और कोई एर गन होगी जिसमें आके साउंड को लगने की फैसल्टी है तो आप लोगों को तो यह जुरू पर फ्रिदनी चाहिए क्योंकि सांड को से क्या हुता है रस्ट आता है हमारी घंड में और बैरल में रस्ट आएगा तो हमारा पैलेट कभी भी सही से टार्गेट नी होगा तो अगर जापो गन की एकुरेसी अच्छी चाहिए और एकदम बिल्कुल बढ़ीह दरीक किसे उस प्रफित करना और अगर आपको इसकी में आप मेरे कमेंट बॉक्स में में इसका और बाकी आपको पसंद आए तो मैं आपको इसका एक वीडियो भी टुटोरियल का कि इसको गन क्लीनिंग करनी है यह राइफल अपनी तो उसमें एक स्पेशल वीडियो भी बना दूगा आप प्रेशल के लिए तो आप जूरूर कमेंट करना और मैं आपको क्मेंट का रिपलाई करूंगा ओक्यों फ्रेंड्स कर दो